दोस्तों नमस्कार, स्वागत है मौर्य जी न्यूज़ चैनल में। दोस्तों एक बार हम फिर उपस्थित हुए हैं आप लोगों के समक्ष नई जानकारी लेकर के। दोस्तों आज हम बात करेंगे corona virus, जिस प्रकार से पूरे विश्व में अपना प्रकोप फैला चुका है, महामारी की स्थिति आ चुकी है दोस्तों। और हमें कहना चाहेंगे, इसी पर बात करेंगे दोस्तों कि आज हम लोगों को कौन-कौन सी सावधानी बरत करके काम करना चाहिए, जो सरकार द्वारा अपील की जाए की जा रही है उसे किस प्रकार फॉलो करना है और क्यों करना है, क्या ज़रूरत है इन अपील को फॉलो करने के लिए और कितना ज़रूरी है, कितना अहम है। और यही एक उपाय है लोगों को बचाने का। हमें सीखना है अन्य देशों से, क्या सीखना है, क्या वहाँ पर चल रहा है, और उनसे सीख करके भारत के देश के जो निवासी हैं उन लोगों को क्या करना है, इस पर बात करेंगे दोस्तों। इससे पहले चाहेंगे दोस्तों, जो पहली बार चैनल पर देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि उन्हें लेटेस्ट न्यूज़ सब प्रथम मिलती रहे। दोस्तों आते हैं अपने न्यूज़ पर। दोस्तों कोविड नाइन्टीन corona virus जो है, आज इस बात पर फोकस करेंगे कि अपनी स्थिति के बारे में और जो जहां से corona virus फैला, चीन के वुहान से फैला है, वुहान शहर से, और वहाँ की स्थिति इस समय क्या है, वहाँ पर स्थितियाँ काबू में ली गई और किस प्रकार से काबू में ली गई, कौन-कौन से हथकंडे अपनाए गए दोस्तों, वही भारत में करने की आवश्यकता है सरकार की तरफ से और लोगों की तरफ से। किस मेंशन पर, किस बात पर फोकस ज़्यादा अधिक करना चाहिए वो हम बताएंगे। चीन में भारत से ज़्यादा आबादी है वहाँ की, चीन की, और विकसित देश है। वहाँ के टेक्निकल टेक्निकल और हर एक क्षेत्र में महारत हासिल है। लोग, वहाँ के लोग बहुत विकसित हैं। इतना विकसित होने वाले देश में जब कोरोना ने इस कदर तबाही मचा दी, और तो हमें ज़रूरत है दोस्तों, आज स्थितियाँ वहाँ काबू में आ गई हैं तो कौन-कौन से तरीके अपनाए गए हैं, वही तरीका भारत में अपनाने की ज़रूरत है। वहाँ भी लॉकडाउन किया गया था लॉकडाउन का मतलब बताते, बताना चाहेंगे अगर कोई नहीं जानता है। लॉकडाउन का मतलब पूरा कर्फ्यू की तरह होता है। आवागमन पूर्ण रूप से बंद होता है। बहुत ज़रूरत वाले सामान लाने के लिए निकलते हैं घर से, अन्यथा घर में ही कैद रहते हैं। किसी से मिलने जुलने की इजाज़त नहीं होती है। बहुत ज़रूरी ज़रूरी सामानों को लेने के लिए आप घर से निकलेंगे और आवागमन अधिक नहीं होता है, ना के बराबर आवागमन होता है। केवल ज़रूरत लोग ही घर से निकलते हैं ज़रूरत के लिए, बाकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत वाली चीज़ों के लिए निकलते हैं, अन्यथा नहीं निकलते हैं। लॉकडाउन की स्थिति ऐसी होती है। कर्फ्यू धारा 144 समझ लीजिए, उससे भी ज़्यादा कड़ाई के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, यही बात भारत में की जा रही है। भारत में आप समझ रहे होंगे कि अगर आप अस्पतालों की बात करें तो हम उनके मामलों में, विकसित देशों के मामले में बहुत अच्छे नहीं हैं। इसलिए देशवासियों को एक मत होकर इस बात को समझना चाहिए। जब विकसित देशों का बुरा से बुरा हाल हो गया, कोरोना ने झकझोर के रख दिया, तो हम उनसे बहुत गिरे गुजरे हैं। इस बात को बहुत सहमति के साथ मान लेना चाहिए। और डब्ल्यू एच ओ के मामले में अगर पूरे विश्व का रिकॉर्ड देखा जाए तो जैसे इटली की बात करते हैं तो इटली नंबर दो के स्थान पे है, ठीक। तो इटली में स्थितियाँ क्या हैं आपने देखा, बहुत बुरी स्थिति है वहाँ पर भी। लेकिन जो सहारा लिया जा रहा है सारी मेंटेन होने के बावजूद भी, इतनी मतलब डब्ल्यू एच ओ कितना मतलब नंबर दो पे हुआ है, फिर भी वहाँ की बुरी स्थिति है। समझ सकते हैं दोस्तों, वहाँ पे जो प्रयोग किए जा रहे हैं भारत में उस प्रयोग को करने की ज़रूरत है। वहाँ भी लॉक लॉकडाउन किया गया, आवश्यकता अनुसार घर से लोग नहीं निकल पा रहे हैं, निकल निकल रहे हैं और स्थिति का काबू करने की कोशिश में लगी हुई है, टीमें लगी हुई हैं और, और मृत्यु दर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। ऐसे में दोस्तों भारत के पास खुद समझ जाइए, इसका डब्ल्यू एच ओ के मामले में विश्व में इसका स्थान 145 है, 145 है, जो कि सही खबर के साथ है कि 145 है, आप पता कर सकते हैं। ये लेटेस्ट खबर है। तो 145वें स्थान पर जब भारत की स्थिति है तो कितनी आ, मतलब कितनी अच्छी व्यवस्था है, कुछ अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसलिए ज़रूरत इस बात की बनती है, लोगों से इस चैनल के माध्यम से अपील करना चाहेंगे और देश हित के लिए और अपनी सुरक्षा की दृष्टि से यह बहुत ज़रूरत बनती है लोगों की, आप घर से ना निकलें, यही अच्छा होगा। घर से ना निकले का मतलब ये नहीं होता है कि अपने ज़रूरत वाले सामानों को लेने ना जाएं, अपने ज़रूरत के सामान को लेकर आएं।
जा सकते हैं इसके लिए, लेकिन सुरक्षा की दृष्टि से ये बहुत आवश्यक हो गया है कि भीड़ भाड़ वाले स्थान में जाने की कतई आवश्यकता नहीं है। सारे फंक्शनों को त्याग दीजिए, फंक्शन में जाने के ज़रूरत नहीं है। जिस प्रकार से आपको जानने को मिल रहा है कि देश में जगह जगह या अच्छे अच्छे प्रोग्रामों को रद्द कर दिया गया, रेस्टोरेंट को बंद कर दिया गया, और हमें इस बात से सीख लेना चाहिए कि विकसित देशों में क्या किया गया है और हमारे यहाँ की व्यवस्था क्या है, और इस हालत को निपटने के लिए भारत में अगर कोई सिस्टम बचा है तो दोस्तों एक ही है सिस्टम कि हमारा भा, हमारे भारत के लोग भीड़ भाड़ वाले स्थान पर ना जाएं, अपने घर पर ही राशन को इकट्ठा कर लें और कुछ समय के लिए कैद हो जाएं। बहुत अच्छा उपाय है दोस्तों। अगर आप सोच रहे होंगे कि अगर corona virus थर्ड स्टेज पे पहुंच जाता है तो दोस्तों थर्ड स्टेज की बात इसलिए कर रहा हूँ, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला स्टेज यह है जब corona virus के मरीज एक का दुक्का विदेश से भारत में आए, मिले, पहला स्टेज। दूसरा स्टेज ये होता है दोस्तों कि जब ये पता चलता है कि हम फला संक्रमित व्यक्ति के पास खड़े थे, उसी से हमें संक्रमण हुआ है, कहने का मतलब हमें ये ज्ञात होता है कि संक्रमण किससे हुआ है, रिकॉर्ड में चलता है दोस्तों, और जानकारी होती है, तब तक ये दूसरे स्टेज पे होता है। तीसरा स्टेज ये है दोस्तों, जब रिकॉर्ड से ये पता चलता है, रिकॉर्डों की संख्या बढ़ने लगती है और जो गांव गांव गिराव वाली स्थितियां, मतलब गांव से भी, मतलब कि ग्रामीण क्षेत्रों से मामले आने लगते हैं और दायरा बढ़ने लगता है, तब तीसरे स्टेज में आ जाते हैं। तो दोस्तों आज हम तीसरे स्टेज में आ चुके हैं, इस बात को कहने में कोई गुरेज नहीं है, इस बात को समझना चाहिए। अब ये मामला धीरे-धीरे बहुत तीव्र गति से बढ़ रहा है। भारत में, महाराष्ट्र में बहुत तेज़ी से मामला बढ़ा है और रिकॉर्ड पहुंच गया है नब्बे पर। संक्रमित व्यक्तियों की संख्या नब्बे हो चुकी है। और उसके बाद केरल है, केरल में संख्या बहुत तीव्र गति से बढ़ी है, वहाँ का रिकॉर्ड सत्तर हो चुका है। इस तरह से दोस्तों जो रिकॉर्डें बढ़ रही हैं, बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है रिकॉर्ड, ये तीसरे स्टेज की पहचान है। तो दोस्तों चौथा स्टेज तब होता है जब रिकॉर्ड अनगिनत हो जाता है, कोई रिकॉर्ड सरकारी रिकॉर्ड में नहीं रहता है और सिस्टम निजीकरण, निजी निजी लेवल पर पहुंच जाता है। लोग उससे स्वयं जूझ रहे होते हैं और लोकल अस्पतालों में पड़े हुए होते हैं और ये पता नहीं होता कौन संक्रमित किससे हो रहा है और परिवार में बहुत सारे लोग संक्रमित होने की अवस्था में पहुंच जाते हैं। देश में माहौल गड़बड़ हो जाता है। ऐसी स्थिति में दोस्तों ना पहुँचे, ज़रूरत इसी बात का है कि अपने अपने घरों में कैद होकर रहिए। कुछ समय के लिए अपना जॉब छोड़ दीजिए, काम करना छोड़ दीजिए, अपने घरों में कैद रहिए। अपील है सरकार की भी और चैनल के माध्यम से हम भी अपील करते हैं कि ज़रूरत इसी बात के है दोस्तों, किसी अफवाह में ना पड़ें, किसी प्रोपेगेंडा में ना पड़ें। जैसा कि हम बताना चाहते हैं, जिस प्रकार से माननीय प्रधानमंत्री जी ने ताली बजाओ और थाली बजाओ, घंटी बजाओ की अपील की कि इसमें इससे होगा ये कि जो हमारे यहाँ के वैज्ञानिक वर्ग हैं और डॉक्टर हैं और मीडिया है जो अपने दांव को, जीवन के दांव को लगा करके, अपनी ज़िंदगी को दांव पे लगा करके लोगों को बचाने के लिए प्रयासरत हैं, उनके प्रोत्साहन के लिए ये सब करने के लिए कहा गया है। लेकिन यहाँ की जनता इस बात को समझ नहीं पाई कि हमें किस लिए कहा गया है, किस लिए का मतलब नहीं है। वो ये समझ रही है बस इतना ही करने से corona virus भाग जाएगा और इसी के चलते सब लोग जुलूस निकालने लगे और जुलूस के रूप में चलने लगे, नाचने गाने लगे। ये यहाँ की जनता की मूर्खता है। इसलिए अपील है, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। पूजा पाठ, हवन यज्ञ और थाली बजाओ और इस जुलूस निकालना, इससे corona virus का कोई संबंध नहीं है दोस्तों। इससे कुछ होने वाला नहीं है। जो होने वाला है दो शब्दों में कहने की ज़रूरत है कि आप घर से ना निकलें, ज़रूरत वाले सब सामान को लाने के लिए जाएं, बस न किसी से मिलें, न किसी को अपने यहाँ बुलाएं। मिलने की ज़रूरत किसी प्रकार से किसी से नहीं है दोस्तों। कुछ समय के लिए जॉब करना छोड़ दें, अपने ही घर में कैद होकर रहें। यही इससे बचने का बहुत सरल और सुगम उपाय है दोस्तों। इसे करने की ज़रूरत है दोस्तों। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट के माध्यम से बताएं दोस्तों। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।